हम आपको कुछ दिखाना चाहते हैं प्लीज़।
आज देश के लोगों से पूछना चाहता हूं, केसरी या जुबा केसरी? सबसे पहले केसरी का मतलब बताऊंगा, फिर जुबा केसरी का मतलब बताऊंगा। केसरी एक अखबार हुआ करता था जो 1881 से दिन मंगलवार 4 जनवरी को पुणे से प्रकाशित होना शुरू किया और उस अखबार को प्रकाशित करने वाला कोई और नहीं, बाल गंगाधर तिलक थे।
वाह।
वो वही तिलक थे जिनके क्रांतिकारी लेख के वजह से देश आजाद हुआ। वो वही तिलक थे जो 1908 से लेके 1914 तक अपने अखबार के वजह से जेल में रहे और उस केसरी का मतलब बदल दिया गया और कर दिया गया बोलो जुबा केसरी। और वो इसलिए कर दिया गया क्योंकि गुटखा कंपनियों का प्रचार करना है। राज ठाकरे जी जो कहते हैं कि हम बहुत बड़े शेर हैं मुंबई के, और उसी मुंबई में बहरूपिया कलाकार जो है ना गुटखा का प्रचार करते हैं और बोलते हैं जुबा केसरी। वो इसलिए बोलते हैं कि जितना भी गुटखा खाएंगे जब थूक फेंका जाता है तो लगभग उसी कलर का होता है। जरा सोचिए, ये केसरी शब्द और केसरी रंग के साथ अपमान नहीं है तो और क्या है। आप एक बार गुटखा खा के थूक के देखिए कि उसका रंग कैसा होता है। और इससे ज्यादा अपमान जो है ना, केसरी शब्द जो सूर्य का रंग होता है, केसरी शब्द जो शौर्य का प्रतीक होता है, केसरी शब्द जो देश को आजादी दिलाया, उसके साथ इस प्रकार से अपमान किया जाता है। देखिए, यही है वो गुटखा छाप कलाकार जो साले मिल के भी गुटखा नहीं बेच पाते हैं। फिल्मों में फ्लॉप इसीलिए ये लोग हो गए हैं आज। आज ये महेश बाबू साउथ का इकलौता कलाकार है जो गुटखा का प्रचार करता है, बाकी कोई कलाकार नहीं प्रचार करता है। और इसका दुकान जो है अब बंद हो चुका है लगभग लगभग। इसी वजह से पान बाहर खाइए, पान बाहर। ये अपने बीबी को पान बाहर खिलाता है क्या? ये अपने बच्चे को पान बाहर खिलाता है? ये अक्षय कुमार ये प्रचार कर रहा है गुटखा का और कहता है कि हम गुटखा का प्रचार अब नहीं करेंगे, लेकिन जो कर दिए हैं वो कर दिए हैं। और देश के लोग समझते हैं कहा कि अक्षय कुमार गुटखा का प्रचार से हाथ पीछे वापस खींच लिया। नहीं, ये अभी प्रचार करेगा और ये माफी मांगा है अंग्रेजी में, चूंकि इसको पता है देश के 99% को लोगों को अंग्रेजी नहीं आता है, जैसा हमको भी नहीं आता उतना ज्यादा, और इसलिए जो है अंग्रेजी में माफी मांगा है और लिखा है कहा कि प्रचार कंटिन्यू रहेगा, आगे से हम प्रचार नहीं करेंगे। आज जो पैसा आया है ना वो इंसानियत में खर्चा कर देंगे, लेकिन बताया नहीं है कि कितना पैसा लिया है ये।
मैं
ये देखिए, ये अजय देवगन, इसका सकले सूरत गुटखा छाप है। देखिए, और इसके पाप का प्रायश्चित जो है कौन करेगा? इसके बच्चे पे बीत रहा है। इसका बच्चा सब, अब बच्चे के ऊपर बोल दूंगा तो बुरा लग जाएगा इसको, गुटखा छाप आ, कलाकार का गुटखा छाप बच्चा। और ये sharukhan, इसका बचवा जो है ना, इसीलिए ड्रग्स का सेवन करता है।
इसीलिए यही रीजन है, बोलो जुबा केसरी बीमल का माउथ फ्रेशनर, केसर खिलाएँगे। देश का कितना गरीब केसर खाता है, कोई खाता है क्या केसर? ये सरगोशी ऐड करते हैं। और देखिए मोदी जी अपने भाषण में इन सब चीजों का जिक्र कीजिए। देखिए रजनीकांता खाने से दुनिया जो है कदमों में आ जाती है। मानिक चंद ऊंचे लोग ऊंची पसंद, अगर ऊंचा बनना है तो मानिक चंद खाना जरूरी है। पान बहार पहचान कामयाबी की, अगर कामयाबी को पहचानना है तो पान बहार खाइए। शिखर एक शाही एहसास, मुगल सल्तनत में अगर घुसना है तो शिखर खाइए पहले। ये देखिए ये सभी गुटखा छाप कलाकार, और ये गुटखा छाप कलाकार इसलिए गुटखा का प्रचार कर देते हैं कि इनसे ज्यादा दोषी हम हैं कि हम इन गुटखा छाप कलाकारों को स्टार बना देते हैं। सोचिए कि हमारा कितना गिरा हुआ औकात है। और ये अमिताभ बच्चन कमला पसंद का सिल्वर कोटेड इलायची लिखा हुआ है। जब सिल्वर कोटेड इलायची का प्रचार कर रहे हैं तो पीछे हाथ क्यों खींचे? एक तरफ कहते हैं पोलियो मुक्त भारत, कुपोषण मुक्त भारत, और दूसरी तरफ कैंसर का प्रचार, कैंसर जैसे चीजों का प्रचार करते हैं। ये इससे कैंसर बढ़ता है। ये सुप्रीम कोर्ट का गाइडलाइंस है कि 15% से ज्यादा मैग्नीशियम जो है वो गुटखा में पाया गया था, जिससे कैंसर, हाईली कैंसर कारक जो है तत्व है गुटखा, इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने बैन किया था। इसलिए डायरेक्ट जो है ये लोग गुटखा का प्रचार नहीं करते, नहीं तो ये हमारी छाती पे चढ़ के गुटखा का प्रचार डायरेक्ट करते, सरगोशी ऐड के थ्रू करते हैं। आगे अक्षय कुमार, ये देखिए, ये अभी 55-60 साल के हैं और इस उम्र में भी भारत के लोग जो हैं इन्हें कलाकार सुपरस्टार का दर्जा दिए हैं। और ये है बहरूपिया, सीधे लेटर में लिखे हुए हैं कि अभी हम स्टेप बैक नहीं ले सकते हैं, सिर्फ और सिर्फ आगे से हम इस प्रकार का प्रचार नहीं करेंगे और जो पैसा आएगा उस, उसको इंसानियत पे खर्चा करेंगे और ब्रांड जो है एडवर्टाइजमेंट को लीगल तरीके से अभी चालू रखेगा। डायरेक्ट इन्होंने ये, और आगे से इस प्रकार का प्रचार नहीं करेंगे। इस प्रकार के बहरूपिये कलाकारों को हम सुपरस्टार बना देते हैं जो पहले अजय देवगन नहीं बेच पाए, फिर sharukhan मिले वो भी नहीं बेच पाए, फिर तुम्हारे जैसा गुटखा छाप कलाकार तीसरा मिला तो भी नहीं बेच पाओगे तुम लोग बीमल। और हम लोग वादा करते हैं कि इस देश से गुटखा प्रतिबंधित करा के ही दम लेंगे। कम से कम बिहार में गुटखा प्रतिबंधित है ना, लेकिन हालांकि हाँ हर एक चौक चौराहा पे मिलता है, वो भी बंद होगा, क्योंकि गुटखा के वजह से देश को फायदा नहीं होता है, नुकसान होता है। सिर्फ और सिर्फ रेलवे को 1200 करोड़ रुपया सालाना नुकसान गुटखा की वजह से होता है। ये मेरा स्टेटमेंट नहीं है, रेलवे का स्टेटमेंट है। और 1200 करोड़ रुपया कितना होता है अक्षय कुमार, तुम्हारी औकात नहीं है 1200 करोड़ की, इतना होता है पैसा। तुम लोग ब्रांड वैल्यू बढ़ाने के लिए कहते हो ये है वो है, अरे कुछ नहीं है, इन लोगों को केसरी का मतलब नहीं पता है। और राज ठाकरे आज जान पे और लाउड स्पीकर पे विवाद करने वाले, पहले तिलक को तो सम्मान दिला दो जो महाराष्ट्र के ही नहीं पूरे देश के सबसे बड़े स्वतंत्रता सेनानियों में से एक थे, जो केसरी नाम का जो है वो अखबार छापते थे और अजय देवगन जो है ना, वो बोलता है, बोलो जुबा केसरी। यानी कहने का मतलब यह है कि कहीं नहीं तो कहीं इस देश के वर्तमान नेता भी जो है ना, वो फर्जी राष्ट्रवादी हैं और इस देश के कलाकार तो बहरूपिया है, पैसा दोगे तो ये लोग नंगा नाच करना शुरू कर देंगे। ये चीज़ें हैं। और देश के लोगों से भी कहना चाहता हूँ, अभी अक्षय कुमार का रेलाई आप लोग जारी रखे, उन्होंने एड से पीछा हाथ नहीं खींचा है। एड कंटिन्यू रहेगा और तब तक कंटिन्यू रहेगा जब तक इन्होंने कॉन्ट्रैक्ट किया है। और लेटर में कहीं भी अक्षय कुमार ने नहीं लिखा है कि एड के वजह से हमें इतना रुपया आया है, एड इतने टाइम तक कंटिन्यू रहेगा, कहीं नहीं लिखा है। इतना बड़ा बहरूपिया है।